नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूँ आपके साथ चिराग सुकीजा मेरे साथ लक्षे शर्मा मौजूद है और भारत बनाम अफगानिस्तान तीन टी-20 मैचों की ये सीरीज जिसके दो मुकाबले हो चुके हैं दोनों इडिया ने जीते हैं लेकिन इसमें एक नेगिटिव चीज जरूर रही है वह है रोहित चर्मा की बल्ले बाजी दोनों मैचों में रोहित चर्मा बिना खाता कोले आउट हुए हाला कि एक मैच में अनलकी रहे रन आउट हुए लेकिन दूसरे मैच में गलत शॉट केल कर रोहित चर्मा शायद आउट हो गए लेकिन खाते में तो जुड़े दो अंडे बहुत सिंपल सी बात अंडे और जो चिराग आकड़े बताएंगे उसको देखकर आपको विश्वास नहीं होगा यह हिट मैं बिलकुल यह हिट मैं है और यह आकड़े है रोहित चर्मा के पि शुन्य शुन्य चार शुन्य शुन्यि exits स daug फरीगा के किलाफ दो अफगानिस्तान के खिलाफ और एक मैच पाकिस्टान के खिलाफ चार उनने बनाए पर अब जब strike rate को लेकर लग रहा था कि world cup वाली approach ही दिखाएंगे याँ पर T20 में open करेंगे power play का अच्छा इस्तमाल करेंगे लेकिन क्या यह समस्या सिर्फ chase करने के उपर है या लग रहा है कि नहीं approach ही गलत है मुझे लगता है एक दो game तो खेल सकते हैं T20 cricket में तो चाहे AB De Villiers हो मैक्सवेल हो चाहे विराट कोली हो सब एक दो game तो सभी लेते हैं सच्च्वेशन ऐसी नहीं थी कि आपको 200 बैतर चेस करना था score भी आपको 100 बैतर 123 ही चेस करना था तो इतना बड़ा score भी नहीं था जो पहली ही बॉल से attack करना हो और अब देखिए अब सिक्के के अगर रोहिच चर्मा एक दो या पांच है game भी ले लेंगे उनके पास इतना कैलीबर है कि वो सारी strike rate बराबर कर देंगे बिल्कुल यही तो चीज है कि आपको शुरुआत में थोड़ा से समबल कर क्योंकि हम जानते हैं कितना potential है रोहिच चर्मा में क्या कमाल के बल्लेबा तो एक ही बचा हुआ है उससे पहले केवल एक international match बचा हुआ है जो तीसरा T20 match बैंगलूर में एकला जाएगा अलाकि उससे पहले IPL है बहुत सारे matches मिलेंगे लेकिन international cricket की जो practice होती है वो अलग होती है वो अलग confidence आपको देती है बिल्कुल तो यहाँ पर रोहिच चर्मा प मसला है मुझे लगता है जादा बहुत जादा सोच रहे है अपने दिमार में मुझे यह भी करना है मुझे लगता है बैटिंग में खुदी confused है कि मैं attack करूँ यह defense करूँ थोड़ी gain केलूँ तो मुझे लगता है कि इस मसले पर उनको यह राहूल द्रविट को उनसे बात चीत करनी चाहिए कि आप एक over ले लिजे अगर आप एक over खाली भी निकालते हैं तो आप cover कर लेंगे क्योंकि 15-16 over में मैं जीत गए तो उस over के run पहले over में अगर 5-6 run भी आते हैं तो ठीक है ना बिल्कुल पहले over में runs आ चुके थे और उसके बाद भी रोहिट शर्मा ने आउट किया और यह जो आकड़े हैं यह शायद रोहिट शर्मा तो नहीं सोचना चाहेंगे और अगर आप टॉस जीते हैं तो आपको चेज ही करना होगा और अगर आप चेज करते हैं तो फिर नसरे होगी रोहिट शर्मा पर एक बार फिर से और T20 World Cup इसी साल है रोहिट का form में आना बहुर ज्यादा जरूरी भी है कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताईए रोहिट शर्मा का स्कोर क्या होगा तीसरे T20 I में और अगर अभी तक आपने News Nation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब भी कर दीजिए साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया